बच्चों, हमने पिछली पिछले अध्याय में भी देखा कि भारत में अनेक प्रकार की स्थलाकृतियाँ जो हैं वो देखने को मिलती हैं। फिर वो पर्वत हो, पठार हो, हाँ, तटीय मैदान है, मरुस्थल है। इसी प्रकार से इसी क्रम में हम देखेंगे कि कुछ द्वीप समूह हैं और बहुत सारी झीलें भी जो हैं वो हमारे भारत में देखने को मिलती हैं। अभी हम आ, ने चर्चा की थी कि भारत के अपवाह तंत्र पर, इसमें हमने हिमालयीन अपवाह तंत्र देखा, प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र देखा। तो झील भी जो है, जैसे अपवाह तंत्र की हम बात कर रहे हैं तो नदियाँ हमारे जल का एक प्रमुख सोर्स है, उनका एक अलग ही महत्व है। ये हम कह सकते हैं कि हमारे पूरे देश के लिए ही एक जीवनदायिनी है। तो झील भी जो है इसी प्रकार से हमारे भारत में बहुत सारी झील देखने को मिलती हैं और झील का भी अपना ही एक अलग विशिष्ट आर्थिक महत्व है। वो क्यों? तो आप कल्पना कीजिए कि जैसे आप कश्मीर या हिमालय के किसी भी पर्वतीय क्षेत्र में घूमने जा रहे हैं तो वहाँ पर अगर जैसे नैनीताल, लोकताल, डल झील, वुलर झील, ये सभी जो झीलें हैं, या हम किसी भी क्षेत्र में जाएं, जिस पर्यटन केंद्र में कोई झील उपस्थित है, अगर ये झीलें ना हो तो कल्पना कीजिए क्या ये आपको उतना आकर्षण आकर्षित कर पाएंगी? तो आपका जवाब होगा शायद नहीं, क्योंकि हमें पता है कि एक मनोरम दृश्य तो प्रस्तुत करते ही हैं हमारे सामने जो झीलें हैं, और इसके साथ ही साथ मनोरंजन का भी एक प्रमुख साधन है। और सबसे प्रमुख बात तो ये एक आकर्षित करने वाला एक हम कह सकते हैं महत्वपूर्ण स्थलाकृति है किसी भी मनुष्य को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए। फिर हम बात कर लें कि यदि हम कश्मीर में जाएं तो आपने यदि डल झील में शिकारा में शिकारा का आनंद ना लिया हो, तो ये सब कुछ बातें हैं जो हमें ये सोचने के लिए मजबूर करती हैं या हमारे सामने एक विचारणीय प्रश्न है कि यदि ये झीलें ना हो तो अर्थव्यवस्था पर क्या असर पड़ेगा। तो हम इन झीलों के कुछ महत्व पर भी चर्चा कर लें। सबसे पहले जो हमने कहा कि यदि हम कहीं घूमने जा रहे हैं तो यदि ये झीलें ना हों तो पर्यटन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो पर्यटन के दृष्टिकोण से तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ही, क्योंकि ये लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। फिर चाहे मैं बात कर लूँ वुलर झील की कश्मीर घाटी में, या हम बात कर लें डल झील की, तो डल झील में स्थित जो शिकारा है तो वो एक अलग ही आकर्षण का केंद्र होती हैं। इसके साथ ही साथ यदि हम झील का और दूसरा महत्व देखें तो यहाँ पर मिलने वाला जो जलीय पारिस्थितिक तंत्र है, क्योंकि झीलों में भी तो कई प्रकार के जीव जंतु या वनस्पतियाँ उपस्थित होती ही हैं, तो जलीय पारिस्थितिक तंत्र के विषय पर भी हम चर्चा करें तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही साथ पर्यटन हो गया, पारिस्थितिक तंत्र हो गया, मनुष्य के लिए भी ये उतना ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जलवायु को सम रखने में हमारे लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वो कैसे? बच्चों, कल्पना कीजिए, जैसे हमने बात की थी कि समुद्र तटीय क्षेत्र में सम जलवायु मिलती है, मतलब वहाँ पर ना ज़्यादा गर्मी पड़ेगी ना ज़्यादा ठंडी पड़ेगी। और यदि गर्मी का मौसम है और आप किसी तालाब के किनारे से, किसी झील के किनारे से या किसी नदी के किनारे से यदि आप गुजरते हैं तो पूरा बाहरी जो एटमॉस्फेयर है वो तो बहुत गर्म होता है, लेकिन यदि आप वहाँ पर चले जाते हैं तो आपको एक अलग ही शीतलता जो है वो महसूस होती है उस जलीय क्षेत्र के कारण। तो जलवायु के हिसाब से भी झील का जो है वो बहुत अधिक महत्व है। इसके साथ ही जो है नदियों के जल स्तर को संतुलित बनाए रखने के लिए भी झील का एक अलग ही इम्पोर्टेंस है, क्योंकि जब कभी नदियों में बाढ़ आती है तो नदियों के जो बाढ़ का पानी है वहाँ पर एक झील बनाकर आ, हम उसे संतुलित कर सकते हैं, जिससे उसके आसपास के क्षेत्र में बाढ़ का सामना उन्हें ना करना पड़े। और इसके साथ ही साथ हमने जो बारिश का अतिरिक्त जल है उसे उस झील या तालाब के माध्यम से तो हमने स्टोर कर लिया, लेकिन जब ग्रीष्म ऋतु आ रही है, सूखे का मौसम है, तो हम आवश्यकता अनुसार उसमें से उस हम कहें कि झील में से जो पानी है वो उसकी आपूर्ति आसपास के क्षेत्र में कर सकते हैं। तो बच्चों, ये तो झील का आर्थिक सामरिक महत्व हो गया। अब इसके साथ हम देखते हैं कि सबसे पहली बात तो कि झील, हम बार-बार झील शब्द का उपयोग करें तो झील है क्या? तो ये झील जो है वो पृथ्वी, पृथ्वी के जो धरातल, पृथ्वी का जो धरातल है उसके धरातल पर बनने वाले गर्त में स्थित जो जल होता है उसे हम झील कहते हैं। मतलब किसी भी कारण, कारण बहुत सारे हो सकते हैं, चाहे वो टेक्टोनिक कारण हो, विवर्तनिक कारण हो, भ्रंश के कारण पड़ा हो, या वायु से, वायु के अपरदन से, नदी के अपरदन से निर्मित हो, या ज्वालामुखी के कारण वो झील बनी हो, या कोई भी मानवीय कारण भी हो सकता है। किसी भी कारण से धरातल में कोई गर्त बना, धरातली सतह में कोई गर्त बनाया गया और उस गर्त में यदि जल भर गया तो उसे हम झील का नाम देते हैं। ऐसे ही धरातल में स्थित जो छोटे गर्त होते हैं उन्हें हम तालाब कहते हैं और बड़े गर्त को हम झील के नाम से जानते हैं। और बहुत ज़्यादा जो विशाल झील या विशाल जो गर्त होता है उसे हम सागर कहते हैं, जैसे कैस्पियन सागर है, अरल सागर है, मृत सागर है।
तो ये हो गई कि झील क्या होता है। अब इसके बाद हम देखते हैं इन झीलों को अलग-अलग जगहों में अलग-अलग नाम से भी पुकारा जाता है। जैसे कि यदि हम हिमालय के पर्वतीय क्षेत्र में चले जाएं तो वहाँ पर इन्हें ताल कहा जाता है, जैसे नैनीताल, भीमताल, लोकताल। साथ ही यदि केरल के तटीय क्षेत्र में चले जाएं तो केरल के तटीय क्षेत्र में इन्हें कयाल के नाम से पुकारा जाता है। और जब हम पूर्वी तटीय मैदान में चले जाते हैं तो इस पूर्वी तटीय मैदान में इन झीलों को लैगून या अनूप के नाम से जाना जाता है। अब इन झीलों के प्रकार पर चर्चा कर लें तो झीलों के जो प्रकार हैं वो कई प्रकार के हो सकते हैं। झील तो हाँ भाई हमने कह दिया कि धरातल में स्थित जो गर्त बन गया, उस गर्त में उपस्थित जल है वो झील है। तो ये बनेगा कैसे? तो इसके जो प्रकार हैं वो इसके आकार और लक्षण के आधार पर या इसके निर्माण के आधार पर इनमें अलग-अलग भिन्नताएं जो है वो देखने को मिलती हैं। जैसे कि कोई झील बड़ा हो सकता है, कोई छोटा हो सकता है, साथ ही कोई झील स्थायी हो सकता है, कोई अस्थायी हो सकता है। स्थायी अस्थायी मतलब ऐसा नहीं कि वो गायब हो गया, उसमें का जल किसी में स्थायी रूप से जल की उपस्थिति रहेगी और कोई जो है वो सूख जाएगा। इसके साथ ही हम देखेंगे कि कोई खारे पानी की झील हो सकती है, कोई मीठे पानी की झील हो सकती है, कोई झील प्राकृतिक कारणों से निर्मित हो सकती है और कोई मानव निर्मित कारणों से झील हाँ, बन सकती है। तो इन सब के आधार पर इसके हम कुछ प्रकारों पर चर्चा कर लेते हैं। जैसे सबसे पहला है विवर्तनिक झील या टेक्टोनिक लेक्स। जब ये लेक्स या झील जो है वो धरातलीय संचलन का परिणाम होती है। धरातलीय संचलन मतलब धरातल के नीचे जो अंतर्जात बल काम करते हैं, जिसके कारण पृथ्वी के धरातल पर भ्रंश और दरारें पड़ जाती हैं। और ये संचलन या मूवमेंट जो है धरातल में ये जो मूवमेंट है, भूगर्भ में ये जो संचलन है, वो एक क्षैतिज संचलन भी हो सकता है और ऊर्ध्वाधर संचलन हो सकता है, दोनों ही हो सकता है। मतलब धरातल की कोई जो दो सतहें हैं वो एक दूसरे से क्षैतिज रूप में अलग जा सकती हैं, अलग दिशाओं में प्रवाहित हो सकती हैं, या फिर अगर उनमें ऊर्ध्वाधर संचलन होता है तो धरातल का कोई हिस्सा जो है वो नीचे की तरफ धंस जाएगा या अपनी सतह से ऊपर की तरफ भी उठ सकता है, तो ऊर्ध्वाधर संचलन भी हो सकता है। कारण जो भी हो, मतलब संचलन चाहे क्षैतिज हो या ऊर्ध्वाधर हो, इन संचलन के कारण जब धरातल पर गर्त बन जाते हैं और उन गर्त में जब पानी भर जाता है तो इसे हम विवर्तनिक झीलें या टेक्टोनिक लेक्स कहते हैं। और इस झील का उदाहरण हम देखें तो हमारे भारत में जम्मू कश्मीर में स्थित जो वुलर झील है, ये टेक्टोनिक लेक्स का ही एक एग्जाम्पल है। दूसरा है ज्वालामुखी या क्रेटर झील या क्रेटर लेक्स। तो ये इन झीलों का निर्माण तब होता है जब कभी धरातल में ज्वालामुखी उद्भेदन होता है, ज्वालामुखी का विस्फोट होता है, तो जब कालांतर में बहुत समय के बाद हम कह सकते हैं ना कि प्रसुप्त जो ज्वालामुखी है, मतलब जब उस ज्वालामुखी के मुख में बहुत समय अंतराल तक उद्गार नहीं होता तो उसके ठंडा होने के बाद वो जो क्रेटर या उसके बड़ा होने पर, उस आकार में बड़ा होने पर जो हम काल्डेरा कहते हैं, वो ठंडा होने के बाद उस गर्त में बारिश का या और किसी भी प्रकार से जब उसमें उस गर्त में पानी भर जाता है, ज्वालामुखी के क्रेटर में जब पानी भर जाता है तो हम उसे क्रेटर लेक्स या क्रेटर झील कहते हैं। और हमारे भारत में हम देखेंगे तो हमारे भारत में जो महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में लोनार झील जो है वो इसका सर्वप्रमुख उदाहरण है। तीसरा हम प्रकार देखें हिमानी, हिमानी लेक्स, हिमानी झील या ग्लेशियर लेक्स। तो ये झील, इन झीलों का निर्माण तब होता है जब ग्लेशियर्स जो हैं, आप देख पा रहे होंगे इस पिक्चर में, ग्लेशियर्स जो हैं वो तापमान अधिक होने के कारण या धीरे-धीरे इनमें आ, हम कहें कि गुरुत्वाकर्षण के कारण जो है खिसकने की प्रक्रिया होती है या पिघल के आगे बढ़ते हैं। तो जब इनमें गति होती है, मूवमेंट होता है, तो ये ग्लेशियर्स जो हैं वो अपने स्थान से उस स्थान पर मिलने वाली जो मिट्टी है या आ, कोई भी धरातली संरचना, चट्टान जो है, उसको अपने साथ लेकर चलते हैं। तो हिमानी के इरोजनल एक्टिविटी के आप हम कह सकते हैं कि रिजल्ट में या अपरदनात्मक क्रिया के कारण जो गर्त बन जाता है और उस गर्त में जब जल भर जाता है तो हम उसे हिमानी से निर्मित झील कहते हैं। और जैसे जो ग्लेशियर्स लेक्स हैं, इसमें हिमगह्वर या पैडरनास्टर झील, हिम, हिम अपरदन से निर्मित स्थलाकृतियां जो हम पढ़ते हैं उसमें पैडरनास्टर और हिमगह्वर, ये जो झीलें हैं इसका प्रमुख उदाहरण है। इसके बाद हम देखते हैं नदी झील या फ्लूवियल लेक्स। तो इन जैसे हिमानी के अपरदन से कहीं पर किसी स्थान की जो धरातली संरचना, मतलब वहाँ पर चट्टानों का अपरदन हो जाना और अपरदन हो जाने से वहाँ पर एक गर्त बन जाना, ठीक उसी प्रकार नदी भी जब प्रवाहित होती है तो वो अपने साथ अपघर्षण और सन्निघर्षण जैसी क्रियाएँ करती हैं। मतलब बहुत सारे अवसाद उस नदी के साथ होकर चलते हैं जो आपस में तो रगड़ खाते ही हैं और साथ ही साथ वो जो बोल्डर्स हैं, बजरी हैं, रेत के कण हैं, ये सभी धरातल को भी घर्षण करते हुए चलते हैं। और ये लगातार घर्षण होने के साथ ही साथ उसमें जो केमिकल रिएक्शंस भी होते हैं, घोलीकरण की भी जो क्रिया होती है, और इन सब के परिणाम स्वरूप जब धरातल का कोई हिस्सा नदी अपरदन के द्वारा गर्त बन जाता है उस स्थान पर, तो हम उसे आ, नदी अपरदन से निर्मित झील कहते हैं। और ऐसा डिपॉजिशन से भी होता है, जैसे कि गोखुर झील जो है वो इसका एक प्रमुख उदाहरण है। ऑक्सबो लेक, इसकी चर्चा हमने पहले भी की है, इसको एक बार हम फिर से समझ लेते हैं। जैसे कोई नदी चल रही है, इसका एक पहले का जो मार्ग है ये किसी मैदानी क्षेत्र में जब चलती है तो बल खाती हुई दाएं बाएं मोड़ खाती हुई, मोड़ बनाती हुई ये चलती है। और जब कभी इस नदी में बाढ़ आ जाता है तो ये नदी के सामान्य स्तर से जब नदी के पानी का स्तर बहुत ऊपर हो जाता है तो इस मार्ग को छोड़कर ये पूरे सीधे मार्ग से होकर प्रवाहित होने लगती है। तो जब ये पूरे फैलकर प्रवाहित होती है तो बहुत सारा, चूंकि बाढ़ का पानी रहता है, बहुत सारा डिपॉजिशन जो है वो उसके किनारों पर जमा हो जाता है। और उसके बाद फिर से जब नदी अपने सामान्य मार्ग पर आ जाती है, जब बाढ़ का पानी जो है वो सामान्य स्तर पर आता है तो, तो वहाँ पर हम देख पा रहे हैं यहाँ पर एक जो हिस्सा है वो चाप के आकार में छूट गया, क्योंकि वहाँ पर डिपॉजिशन उसके अवनति वाले भाग में या झुके वाले हिस्से में, नदी के मोड़ के झुके वाले हिस्से में अवसाद का जमाव और वहाँ पर नदी का पानी जो है वो बीच में रह जाता है। और क्योंकि नदी का जो प्रवाह है वो तो पहले से अब सामान्य मार्ग में आ गया, तो ये जो झील है ये गोखुर झील कहलाती है या ऑक्सबो लेक कहते हैं इन्हें। ये भी इसके कुछ उदाहरण हैं। और यदि हम भारत में देखें तो उत्तर भारत में प्रवाहित होने वाली जितनी भी नदियां हैं हिमालय से निकलने वाली, चाहे वो सिंधु हो, ब्रह्मपुत्र नदी हो या गंगा नदी, ये सभी जो हैं वो मैदानी क्षेत्र में इस प्रकार के गोखुर झील का निर्माण करती हैं। नदी विसर्पों का जब निर्माण करती हैं तो इस प्रकार की झील का ये निर्माण करती हैं। इसके बाद हम देखते हैं वायुर झीलें या एओलियन लेक्स। तो जैसे हिमानी से निर्मित झीलें होती हैं या नदी के द्वारा निर्मित झीलें होती हैं, ठीक उसी प्रकार वायु के द्वारा जब अपरदन कार्य किया जाता है और उससे वायु के अपरदन कार्य से जो गर्त बनते हैं और उनमें जब जल भर जाता है तो हम उसे वायु झीलें या एओलियन लेक्स कहते हैं। और भारत में इसका प्रमुख उदाहरण जो है वो राजस्थान में थार के मरुस्थल में सांभर झील, डिडवाना झील, ये झील जो है इसके प्रमुख उदाहरण हैं, जो एक खारे पानी की झील है। क्योंकि मरुस्थलीय क्षेत्र में हम देखते हैं कि जो जल होता है वो वाष्प बनकर ऊपर की तरफ चल जा, चला जाता है, तो जो भी जल में उपस्थित लवण या खनिज की जो मात्रा होती है वही शेष रह जाती है। तो यहाँ पर पानी से, पानी में लवण की मात्रा बहुत ज़्यादा होने से इन झीलों का पानी जो है वो खारा होता है या लवणीय होता है। इसके बाद हम देखते हैं लैगून झील। लैगून झील जो है ये समुद्र के अपरदन कार्य से और डिपोजिशन से बनता है। जब कभी हम तटीय क्षेत्र में देखेंगे, आ, समुद्री लहरें जो हैं वो अपरदन करती हैं और अपरदन करके तटीय क्षेत्रों में आ, टकराती हैं और फिर वापस जाती हैं। तो इन लहरों के तट में टकराने और वापस जाने से हम देखेंगे कि ये जब समुद्र की तरफ से आती हैं और तट में टकराती हैं तो अपने साथ जो रेत है वो डिपोजिशन हम कह सकते हैं अवसाद का वहाँ पर जमाव करती जाती है बार-बार आने और जाने के इस क्रम में। फिर तटीय क्षेत्र में इन अवसादों के जमाव से हम कहेंगे कि तट का एक जो कुछ हिस्सा है वो अवसादों के जमाव के कारण बंद हो जाता है। एक तरफ थोड़ा सा उसका जो क्षेत्र है वो खुले रूप में रह जाता है, लेकिन इसके अंदर पूरा समुद्र का जो पानी है वो भर जाता है, क्योंकि एक रोधिका के रूप में, एक हम बाधा के रूप में अवसाद जो है वो इसके किनारों पर जमा हो गए हैं और एक छोटा क्षेत्र जिसका संबंध समुद्र के जल से होता है वो बस उसका खुला रह जाता है, जिसके माध्यम से समुद्र का पानी इसके अंदर आता जाता रहता है, लेकिन बहुत ज़्यादा मात्रा में भी आ, इसका कनेक्शन जो है वो समुद्री जल से नहीं रह पाता। तो इस प्रकार से जो बना झील है वो लैगून झील होता है या अनूप झील कहते हैं। और ये लैगून झील भी जो है वो एक खारे पानी की झील होती है, क्योंकि इस झील में जो पानी होता है वो समुद्र का होता है और समुद्र का जल जो है खारा है। ये भारत में यदि हम देखें कि इस प्रकार की झील, तो हम बहुत अच्छे से परिचित हैं कि उड़ीसा में चिल्का झील, उड़ीसा में चिल्का झील, पुलिकट और कोलेरू झील जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में है, और इसके साथ ही केरल में जो बेमनाद और अष्टमुदी झील है, ये भी अनूप या लैगून झील का ही एक उदाहरण है। इसके बाद लास्ट में हम आते हैं द्रवण झील या डी सॉल्यूशन लेक्स जिसको हम बोलते हैं।
इन झीलों का निर्माण तब होता है जब कोई चूना पत्थर वाला सरफेस होता है, धरातल क्षेत्र होता है, तो उसमें हम देखते हैं उस चूना पत्थर वाले क्षेत्र में अंदर की तरफ धरातल के नीचे एक भूगर्भिक गुफा निर्मित हो जाती है, जिसमें ऊपर से जो जल का प्रवाह हो रहा है उसमें भूमिगत जल में जो वहाँ पर चट्टान मिल रही है, चूना पत्थर, उससे घोलीकरण की क्रिया होती है और एक अंदर ही अंदर गुफा का जो है वो निर्माण होता है। इसमें हमने और भी चर्चा की थी कि कंदरा स्तंभ है, स्टैलेक्टाइट है, स्टैलेग्माइट, इस प्रकार की जो स्थलाकृतियाँ हैं वो उस गुफा के अंदर मिलती हैं। और एक समय अंतराल के बाद हम देखेंगे कि जब वो धरातल का, धरातल की जो छत है वो ध्वस्त हो जाती है, मतलब नीचे की तरफ गिर जाती है, तो एक बड़ा गर्त जो है वहाँ पर बन जाता है, जिसके, आ, जिसे हम डिसॉल्यूशन लेक कहते हैं। और इसका जो प्रमुख उदाहरण है वो भीमताल है, लोकताल है, ये प्र, आ, ये जो झीलें हैं इसके प्रमुख उदाहरण हैं। इसके बाद हम देखते हैं मानव निर्मित झील। इसके पहले जितनी भी हमने चर्चा की, चाहे हिमालय हिमानी निर्मित नदी अपरदन से निर्मित या वायु अपरदन, टेक्टोनिक लेक्स, ये सब प्राकृतिक कारण से निर्मित झीलें थीं। इसके बाद हम बात कर रहे हैं मानव निर्मित। मानव अपने उद्देश्य, उद्देश्यों को पूरा करने के लिए भी बहुत प्रकार के जो झील हैं उनका निर्माण करता है। जैसे कोई डैम बना हुआ है, उसके पहले एक झील बना दिया और उसके माध्यम से ज़रूरत के अनुसार जब सिंचाई के लिए, कृषि के लिए उस जल की आवश्यकता होती है तो उस जल का जो है वो प्रयोग किया जाता है। और इसके साथ ही साथ जल विद्युत उत्पन्न करने के लिए भी कई बहुउद्देशीय परियोजनाओं का निर्माण किया गया है और उसके लिए झील या डैम बांध का जो है वो मानव के द्वारा निर्माण किया गया है। इसमें यदि हम प्रमुख झीलों को देखें भारत में तो गोविंद वल्लभ पंत सागर झील है, सरदार सरोवर है, हीराकुंड जो है, ये कुछ झीलें हैं, प्रमुख झीलें जो इसी प्रकार की झीलों के उदाहरण हैं। बच्चों, हमने पूरा अपवाह सिस्टम देखा, उसके बाद हमने झीलों के महत्व के बारे में, झील के प्रकार के विषय में चर्चा की। अब आप मुझे ये बताइए कि आ, हमने जो अपवाह तंत्र देखा या जल के सोर्स के रूप में झील की हमने बात की, तो यदि हम नदियों के आर्थिक महत्व की बात करें या हम अपने जल संसाधन की ही बात करें, पहले ही हमने इस चैप्टर के शुरुआत में ही कहा था कि नदियां जो होती हैं ये एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है और स्पेशली जब हम अपने भारत देश की बात करते हैं तो हम कह सकते हैं कि ये हमारे लिए जीवनदायिनी है, इसके बिना हम अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। हम भारत देश की ही क्यों, हम पूरे, आ, पूरे विश्व में यदि बात करें तो आप कल्पना कीजिए कि यदि एक दिन आपको जल नहीं मिल पाता है किसी कारणवश, जैसे हम देखते हैं ना कि कभी गर्मी का मौसम होता है तो बहुत से ऐसे क्षेत्र होते हैं जहाँ पर आ, जो वाटर लेवल है वो बहुत नीचे चला जाता है और जल की आपूर्ति की समस्या हो जाती है, उसका सामना हमें करना पड़ता है। तो आप कितने परेशान हो जाते हैं जब आपको आ, पता चलता है कि आज एक दिन जो है वो आपको दो बाल्टी पानी में ही निकालना है और वो दो बाल्टी पानी जो है वो आपको नहाने के लिए भी यूज़ करना है, कपड़े धोने के लिए भी यूज़ करना है, उतने में ही आपको खाना भी बनाना है और पानी पीना भी है। इस टाइप की। तो कहने का तात्पर्य ये है कि यदि हम एक दिन भी कल्पना नहीं कर सकते कि जल के बिना हम कैसे रह पाएंगे, तो सोचिए कि यदि ये नदियाँ, इन नदियों को हमने सुरक्षित नहीं रखा, संरक्षित नहीं रखा, तो क्या हम अपने जीवन की कल्पना कर सकते हैं? जब हम एक दिन भी अपने जीवन की कल्पना नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे तो हमें लगता है, आप कहेंगे कि भाई आ, हमारी पृथ्वी में तो अथाह जल है, ठीक है, बहुत अथाह जल है, और हम कहते हैं कि हमारे पूरे पृथ्वी के धरातल का 71% जो भाग है वो आपका जलीय हिस्सा है, जल है। लेकिन इस 71% भाग में भी हम देखते हैं कि पूरा 97% जो हिस्सा है इसका ये लवणीय है, खारा है, ये हमारे किसी उपयोग का नहीं है। और इस संतानवे प्रतिशत हिस्से का भी हम देखेंगे, संतानवे प्रतिशत में भी हम देखेंगे कि सिर्फ तीन प्रतिशत जो हिस्सा, हिस्सा है वो स्वच्छ जल है। मतलब सौ में माने कि संतानवे तो हमारे किसी काम का ही नहीं, और तीन प्रतिशत जो बचा, इस तीन प्रतिशत जल में भी हम देखेंगे कि इसका जो तीन चौथाई हिस्सा है ये ग्लेशियर्स है, हिमनदों के रूप में है। तो मान के चलिए कि इस तीन प्रतिशत का भी सिर्फ एक चौथाई हिस्सा, वन फोर्थ भाग जो है वो हमारे उपयोग के लायक है, और इसे ही हमें बहुत सहेज कर और संभाल कर रखना होगा, तभी हम अपने जल की आवश्यकता की पूर्ति कर पाएंगे। तो अभी जैसे मैंने कहा ना कि नदी का आर्थिक महत्व क्या होगा, तो जब हम एक दिन भी अपना जल के बिना अपनी कल्पना नहीं कर सकते, हम कह रहे हैं ना जल है तो जीवन है, जल नहीं है तो हमारा जीवन संभव नहीं है। तो इसी संदर्भ में हम देखते हैं कि यदि हम प्राचीन समय में भी जाएं तो यही कारण है कि जितनी भी प्राचीन मानव सभ्यताएं हम देखते हैं, इन सभी का जन्म जो है वो नदी घाटियों में ही हुआ है, नदी के तटों पर ही हुआ है। और कारण यही है, महत्व इसका, आर्थिक महत्व, सामाजिक महत्व, सामरिक महत्व, जिस प्रकार से भी हम कहें, हम अपनी दैनिक दिनचर्या में हम यदि कल्पना करें तो सुबह आप सोकर उठ रहे हैं और आपकी आपके नहाने से लेकर भोजन, मतलब आप कपड़े धो रहे हैं, घर की साफ सफाई कर रहे हैं, ये तो दैनिक आवश्यकता की बात हो गई। और दैनिक आवश्यकता में भी जब हम बोल रहे हैं कि आप जब भोजन करते हैं तो भोजन करते समय तो आपको भोजन करने के बाद जल पीने की आवश्यकता होगी ही, लेकिन उस भोजन को पकान, भोजन के बनने के लिए, बनने के लिए मतलब भाई जब तक चावल की पैदावार नहीं होगी, जब तक गेहूं या दाल की पैदावार नहीं होगी, तब तक आप उसे अपने भोजन में कैसे शामिल करेंगे? तो सबसे पहले तो उस, आ, उसका उत्पादन करना होगा। मतलब कृषि के माध्यम से हम चावल उगाएंगे, सब्जियां उगाएंगे, दलहन और तिलहन फसलें उगाएंगे, और इन सब के लिए, आ, इन सब की भी कल्पना जो है वो हम बिना जल के नहीं कर सकते। जल हमारे भोजन में तो आवश्यक है ही, लेकिन भोजन की थाली में आने से पहले भी वो खेतों में उन्हें उगाने के लिए फसलों के रूप में ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके लिए भी हम जैसे अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते, वैसे ही वनस्पतियों के जीवन की भी कल्पना हम जल के बिना नहीं कर सकते। तो यदि हम नदी के आर्थिक महत्व की बात कर रहे हैं तो अपने जीवन में, मतलब मानव जीवन के लिए, मानव जीवन में भी दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए तो हमें जल की आवश्यकता है ही। और जब हम विकास की बात कर रहे हैं, विकास की बात में चाहे हम कृषि के क्षेत्र में विकास की बात करें तो वो भी जल के बिना संभव नहीं है, और चाहे हम औद्योगिक विकास की बात करें तो उद्योगों के लिए भी जल जो है वो निहायत ही महत्वपूर्ण है, उसकी कल्पना भी हम बिना जल के नहीं कर सकते। और इसके साथ ही साथ जब हम नगरीकरण की भी बात कर रहे हैं तो चाहे हम ट्रांसपोर्टेशन के पर्पज़ से देखें या हम ट्रांसपोर्टेशन में भी हम सड़कों का निर्माण करें, बिल्डिंग्स बनाएं, उद्योगों की स्थापना करें, किसी भी चीज़ के लिए हम बिना जल की जो है इन सब की कल्पना नहीं कर सकते। तो ये सबके लिए हमारा, हमारे जीवन में जल का बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। और हम वर्तमान समय में देखें तो हमने अपने लाभ के लिए, अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अपने जल को इतना ज़्यादा प्रदूषित कर दिया है कि हम ये देखेंगे कि कई नदियां जो हैं वो नदी ही नज़र नहीं आती, ऐसा लगता है मानो वो नाले का पानी हो, इतना ज़्यादा हमने प्रदूषित कर दिया है। आपको पता होना चाहिए कि सामान्य जो हम घरेलू अपशिष्ट या दैनिक आवश्यकताओं से के माध्यम से थोड़ा बहुत जो प्रदूषित करते हैं नदी को या जल को, झील या तालाब, कोई भी जल को यदि हम प्रदूषित करते हैं तो उस जल में इतनी क्षमता होती है कि वो स्वतः अपने आप को रिपेयर कर लेता है। मतलब वो जैसे उसमें जो कुछ जंतु, जीव जंतु, वनस्पतियाँ वो रहती हैं, वो सबके माध्यम से खुद को वो रिसाइकल कर सकता है।
लेकिन वर्तमान में जो हम प्रदूषण कर रहे हैं, चाहे वो नगरों का प्रदूषित कचरा या गंदा पानी हो, या हम उद्योगों की बात करें, औद्योगिक अपशिष्ट के माध्यम से जो हम इन जल को गंदा कर रहे हैं, चाहे वो नदी का हो, झील का हो या तालाब का हो या समुद्र का हो, इन सब के कारण जो जल प्रदूषित हो रहा है वो स्वतः जो रिसाइकल होता है उसके लेवल से बहुत ज़्यादा ऊपर जा चुका है। आपको पता होना चाहिए गंगा नदी में इतनी क्षमता होती है कि लगभग 21 किलोमीटर तक जो नगर या शहर पड़ रहे हैं उनसे जो गंदगी निकल रही है वो खुद ही उसको स्वतः नियंत्रित कर लेता कर सकता है। लेकिन अब हम देखेंगे कि इसका जल जल का ये जो प्रदूषण है वो इससे बहुत अधिक ऊपर जा चुका है। तो जल के या नदियों के इस आर्थिक महत्व को देखते हुए अब वर्तमान में हमें आवश्यकता है कि इसके संरक्षण के लिए, इसे सुरक्षित रखने के लिए हमें बहुत सारे उपाय जो हैं वो किए जाने चाहिए। और वर्तमान में हम देख भी रहे हैं कि बहुत सारी परियोजनाएँ, जैसे हमने भी बात की थी कि नमामि गंगे परियोजना गंगा नदी को सुरक्षित रखने के लिए, प्रदूषण मुक्त रखने के लिए, नर्मदा नदी को प्रदूषण मुक्त और सुरक्षित रखने के लिए नमामि देवी नर्मदे परियोजना और ऐसी ही बहुत सारी छोटी बड़ी परियोजनाएँ जो हैं वो संचालित हैं। लेकिन ये योजनाएँ तब तक सार्थक नहीं हो सकती जब तक आपकी और हमारी सहभागिता भी इसमें ना हो। तो ये पूरा चैप्टर हमने देख लिया, नदियों का आर्थिक महत्व हमने समझा, झीलों का आर्थिक महत्व समझा, अपवाह के बारे में हमने पढ़ा। तो बच्चों, परीक्षा के दृष्टिकोण से आपको इस चैप्टर को तैयार करना है जो हमने विभिन्न नदियों के बेसिन या अपवाह तंत्र के बारे में पढ़ा है। तो विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है कि आपको इसको मानचित्र के माध्यम से पढ़ना है, जिससे आपको रटने की आवश्यकता नहीं होगी। आप उन नदियों के उत्पत्ति क्षेत्र और से लेकर वो कहाँ पर किस समुद्र या सागर में या किस झील में गिर रहे हैं, ये मानचित्र से आप बहुत अच्छी तरह से समझ पाएंगे। तो आपको उत्पत्ति स्थान को ध्यान में रखना ही है, उन नदियों की लंबाई, मुख्य नदी में मिलने वाली सहायक नदियाँ, उन नदियों का अपवाह क्षेत्र कहाँ पर है। इस प्रकार से कुछ छोटे प्रश्न और बड़े प्रश्नों के दृष्टिकोण से आपको पूरा आपसे पूछा जा सकता है कि गंगा नदी अपवाह तंत्र को समझाइए या प्रायद्वीपीय भारत के अपवाह तंत्र को समझाइए। तो इन सभी चीज़ों में आपको ये सारी बातों को शामिल करना है। उत्पत्ति स्थान, लंबाई, अपवाह क्षेत्र किन किन राज्यों से होकर गुजरती है, अगर उसमें कुछ विशेष परियोजनाएं संचालित हैं, उनके कुछ नाम, जैसे हमने गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के नाम भी देखे थे कि गंगा नदी का नाम जो है उसकी दो मेन स्ट्रीम।
ऊपरी हिस्से पर मिलती है, वो दोनों मुख्य धाराएँ मिलकर फिर गंगा नाम पड़ता है उसका। तो हमने देखा था भागीरथी और अलकनंदा, फिर देवप्रयाग में जब ये दोनों मिलती है तब वो गंगा के नाम से जानी जाती है। फिर हमने देखा कि जब वो बांग्लादेश में प्रवेश करती है आ, कौन सी? गंगा नदी, तो वहाँ पर उसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। हमने देखा पश्चिम बंगाल में उसकी डिस्ट्रीब्यूटरी बनती है हुगली और भागीरथी। तो ये छोटी-छोटी बातों को आपको विशेष ध्यान रखना है। ठीक इसी प्रकार से ब्रह्मपुत्र नदी में भी हमने देखा कि ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो, फिर जैसे ही वो यू टर्न लेकर अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तो उसे दिहांग के नाम से जाना जाता है। फिर आगे चलकर असम घाटी के पास जब उसकी दो सहायक नदियां दिबांग और लोहित मिलती हैं तब उसे ब्रह्मपुत्र के नाम से पुकारा जाता है। फिर ये आगे जब बांग्लादेश में प्रवेश करती है तब बांग्लादेश में इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। और बांग्लादेश में ही जमुना और पद्मा जो गंगा नदी है ये दोनों संयुक्त धारा मिलती है और ये संयुक्त धारा आगे चलकर मेघना के नाम से जानी जाती है। तो ये मैंने आपको रिवाइज कराया, जो छोटी-छोटी बातें हमने पढ़ी थी उसको, इन बातों को तो आपको याद रखना पड़ेगा कि कहाँ पर किसे किस नाम से जाना जाता है। लेकिन मेरा विचार है कि यदि आप इसे मानचित्र से पढ़ें तो आपको पढ़ने में बहुत आसानी होगी, रटने की आवश्यकता नहीं होगी और आपके इमेजिनेशन में वो चीज़ जो है वो बहुत अच्छी तरह से आ जाएगी कि जब आप याद करेंगे कि गंगा नदी कहाँ पर मिल रही है, उसके दाएं तट से कौन सी नदी मिलती है, बाएं तट से कौन सी नदी मिलती है, इन सभी आप, आ, बातों को आपको बहुत अच्छी तरह से तैयार करना है।
बच्चों, इस चैप्टर में हमने जितना अध्ययन किया उस आधार पर कौन-कौन से या किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इस पर हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे कि कोई एक चित्र दे देगा किसी पैटर्न का, हमने ड्रेनेज पैटर्न पर विस्तार से चर्चा की है, जैसे वृक्षाकार, आयताकार, जालीनुमा, तो इनमें से कोई भी एक पैटर्न आपको दे देगा और आपसे पूछ लेगा कि ये अप-, अपवाह प्रतिरूप किस प्रकार का प्रतिरूप इंगित करता है। जैसे आपके सामने अभी नजर आ रहा होगा, संलग्न चित्र किस तरह के अपवाह प्रतिरूप को इंगित करता है। तो बच्चों, शायद आपको याद आ रहा होगा कि ये जो प्रतिरूप बना हुआ दिख रहा है आपको, ये एक आयताकार प्रतिरूप या रेक्टेंगुलर पैटर्न है। और ऐसे ही वृक्षाकार प्रतिरूप का चित्र दे सकता है या जालीनुमा प्रतिरूप का दे सकता है। किसी भी प्रकार के पैटर्न का पिक्चर आपको दे सकता है और आपसे पूछ लिया जाएगा कि ये अपवाह प्रतिरूप किस प्रकार का प्रतिरूप है। फिर है अगला प्रश्न, सुंदरबन डेल्टा किस नदी के मुहाने पर बना है? ऑप्शन दिए हुए हैं गोदावरी, गंगा, कावेरी या सिंधु। तो बच्चों, हमने इस पे विस्तार से चर्चा की है कि गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा जो है वो ये सुंदरबन का डेल्टा निर्मित किया गया है। तो ऑप्शन आपका होगा बी, गंगा। अगला है, भारत का सबसे लंबा बाँध हीराकुंड है और ये किस नदी पर बना है? तो इसको भी हमने पढ़ा था। ऑप्शन दिए हुए हैं गंगा, गोदावरी, नर्मदा, महानदी। तो ऑप्शन आपका होगा डी, महानदी। भारत का सबसे लंबा बाँध हीराकुंड महानदी पे बनाया गया है उड़ीसा में। इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है जल विभाजक क्या है? तो मैदान, पर्वत, दो अपवाह को अलग करने वाली उच्च भूमि या इनमें से कोई नहीं। तो इस पर भी हमने पढ़ा था कि जल विभाजक या वाटर डिवाइडर एक ऊँचा क्षेत्र है, एक उच्च भूमि होती है, चाहे वो पर्वत हो सकता है या पठार हो सकता है। और उच्च भूमि के माध्यम से दो अपवाह तंत्र अलग-अलग हो जाते हैं, दो अपवाह तंत्र को डिवाइड कर देता है, अलग कर देता है, उसे हम वाटर डिवाइडर या जल विभाजक कहते हैं। इनके अलावा आपसे बहुविकल्पी या ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में नदियों की लंबाई के विषय में पूछा जा सकता है, जैसे गंगा नदी की लंबाई कितनी है और आपके सामने ऑप्शन दे दिए जाएँगे। इनके अतिरिक्त हाँ, सहायक नदियों के विषय में पूछा जा सकता है, जैसे कि गंगा की सहायक नदी इनमें से कौन सी है, तो ऑप्शन दे देगा व्यास, गोदावरी, कावेरी, यमुना। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा? यमुना। इसी प्रकार से आपको सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र सभी नदियों की लंबाई और उसके साथ-साथ सहायक नदियों का ज्ञान भी होना चाहिए। अब आपसे अति लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय टाइप के प्रश्न में भी पूछा जा सकता है, जैसे कि अपवाह क्या है, और यदि इसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में या बड़े प्रश्न में पूछा जाए तो अपवाह एवं अपवाह तंत्र को समझाइए। इसके अतिरिक्त नदी की युवावस्था की विशेषताओं का वर्णन कीजिए, तो आपको समझाना होगा कि नदी जो है वो अपने यूथ स्टेज में आ, कैसी होती है, मतलब कितने स्थान से आ, बहती है। समझाना होगा आपको कि उसका क्षेत्र जो है वो सीमित होता है, आ, एक सीमित क्षेत्र से, और चूँकि वो एक ढाल में बहती है तो वहाँ पर पानी का वॉल्यूम भी जो है वो ज़्यादा होता है और सीमित क्षेत्र से बहने के कारण वो अपने पार्श्विक अपरदन कम करती है और घाटी को गहरा करने का कार्य अधिक करती है। और इसमें जो बनने वाली स्थलाकृतियाँ हैं जैसे यू आकार की घाटी, वी आकार की घाटी, जलप्रपात, इन सभी स्थलाकृतियों का भी आपको वर्णन करना पड़ेगा। फिर गंगा बेसिन और गोदावरी बेसिन में क्या अंतर है? तो इन दोनों बेसिन में जो अंतर है, या मैं ये कहूँ कि जो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ हैं और प्रायद्वीपीय भारत से निकलने वाली नदियाँ, इन दोनों नदियों के बीच में आपको तुलना करने के लिए भी पूछा जा सकता है। और जब पर्टिकुलर आपको गंगा बेसिन और गोदावरी बेसिन में अंतर पूछा जाए तो आपको समझाना होगा जैसे कि कुछ पॉइंट में कि इनकी लंबाई इसमें से कौन सी लंबी है, कौन सी छोटी है, आ, कौन सी यूथ स्टेज में है, कौन सी मैच्योर स्टेज में है, कौन सी घाटी बना रही है, या मतलब बनने वाली स्थलाकृतियों के आधार पर और इसके साथ ही साथ उत्पत्ति स्थान के आधार पर इन दोनों में अंतर आपको बतलाना पड़ेगा। फिर आपसे कुछ इस प्रकार के भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि भूमिगत जल का आशय क्या है, किसे कहते हैं भूमिगत जल, और भूमिगत जल का स्तर क्रमशः नीचे जाता जा रहा है और यदि जा रहा है तो क्यों। तो इसमें हमने, आपको ध्यान होगा कि इस चैप्टर में हमने एक महाराष्ट्र के हिवरे बाजार गांव की कहानी भी पढ़ी थी, उसका एक एग्जाम्पल हमने समझा था और उसमें देखा था कि जल हमारे लिए एक महत्वपूर्ण संसाधन होता है। ये किसी भी किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति का नहीं होता, ये एक हम कहें कि सार्वजनिक संसाधन होता है और हमें इसे कैसे सहेज कर रखना होगा ताकि सभी के लिए समान रूप से उपलब्ध हो पाए। इसके साथ ही आप से बड़े प्रश्न के रूप में ये पूछा जा सकता है कि गंगा अपवाह तंत्र की विशेषताओं का वर्णन कीजिए या सिंधु अपवाह तंत्र की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो इस तरह से आपको पूरे चैप्टर को बहुत अच्छी तरह से पढ़ना है और जहाँ पर भी जिस प्रश्न में मानचित्र की आवश्यकता पड़ती है तो आपको मानचित्र के माध्यम से ही उस उत्तर को रिप्रेजेंट करना होगा।